मुख्य चयनकर्ता CHETAN SHARMA ने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए चुने गए फॉर्म में चल रहे सलामी बल्लेबाज RUTURAJ GAIKWAD की सराहना की है। दरअसल CHETAN SHARMA ने कहा कि महाराष्ट्र का ये बल्लेबाज TEAM INDIA के लिए बेहद सफल हो सकता है। दरअसल भारतीय टीम को दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ 19, 21 और 23 जनवरी को पार्ल और केपटाउन में तीन वनडे मुकाबले खेलने हैं। CHETAN SHARMA की अगुवाई वाली चयन समिति ने शुक्रवार को दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए टीम का चयन किया। दरअसल ROHIT SHRMA की अनुपस्थिति में केएल Rahul को टीम की कमान सौंपी गई है। जसप्रीत बुमराह इस सीरीज के लिए टीम के उपकप्तान होंगे। दरअसल CHETAN SHARMA ने टीम चयन के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, देखिए बेशक RUTURAJ GAIKWAD को सही समय पर मौका मिला है। वो टी ट्वेंटी टीम में था और अब वो वनडे टीम में भी है। चयनकर्ताओं को लगता है कि उसे जिस भी टीम में जगह मिलेगी वो देश के लिए बेहद सफल रहेगा। पुणे के रहने वाले 24 साल के ऋतुराज 2021 इंडियन प्रीमियर लीग में 635 रन बनाकर शीर्ष स्कोरर रहे और उन्होंने चेन्नई सुपर किंग को खिताब दिलाने में अहम भूमिका निभाई। दरअसल CHETAN SHARMA के मुताबिक ऋतुराज को उनके शानदार प्रदर्शन का इनाम मिला। उन्होंने कहा, हमें ऋतुराज का चयन किया है, अब ये टीम प्रबंधन पर निर्भर करता है कि वो देखें कि वो कब अंतिम एक दशा में खेल सकता है, कब उसकी जरूरत है और क्या संयोजन रहेगा। मैं आपको बता दें, CHETAN SHARMA ने आगे कहा, लेकिन फिलहाल वो न्यूजीलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज की टीम में भी था और अब वनडे टीम में भी है। वो अच्छा प्रदर्शन कर रहा है और उसे इसका इनाम मिला है। आईपीएल में शानदार प्रदर्शन करने के बाद इस्लामी बल्लेबाज ने विजय हजारे ट्रॉफी में भी अपनी बेहतरीन फॉर्म जारी रखी और पांच मैचों में एक सौ अड़सठ रन के सर्वश्रेष्ठ स्कोर के साथ 603 रन बनाकर शीर्ष स्कोरर रहे। उन्होंने पिछले साल जुलाई में कोलंबो में श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में डेब्यू किया था। खैर दोस्तों, आपको क्या लगता है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।